तो सबसे पहले तो आपको platform के basics को समझना पड़ेगा आप अच्छा content create करें आप proper तरीके से उसको present करें तो आपको definitely अच्छी reach मिलेगी इसके अलावा next important चीज होती है trends को follow करना क्या topics trend हो रहे हैं nationwide क्या season चल रही है कौन से days important है तो उसके according भी आपको posting करनी चाहिए then लोग आपके content में क्या चीजें पसंद कर रहे है हो सकता है आपकी photography को पसंद कर रहे हो हो सकता है आप जिस तरीके से brands के बारे में बात करते हो किसी चीज को positive way में या negative way में present करते हो या mimicry करते हो उसको पसंद कर रहे हो तो उस part को आपको identify करके जो है आगे content बराना चाहिए plus time to time हमें public से interact होना चाहिए आज almost सारे platforms पे live का feature है जहांपर आप अपनी audience के साथ live जूरते हो उनसे interact करते हो उनके questions को answer करते हो और कहीं न कहीं उनके mind में एक positive image आपकी build हो जाती है और वो समझते हैं कि definitely you are worth something for them और इस तरीके से आप एक influencer बढ़ते हो ना कि केवल fake followers purchase कर लेने से और likes purchase कर लेने से